हेलो बच्चों, आज हम लोग एमसीक्यू करेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का। ऑल एग्जाम्पल, जितने भी एग्जाम्पल हैं वो सारे, और किस बुक से करेंगे तो न्यू एडिशन के RD Sharma के बुक से। RD Sharma जरूर बनाइए अपने बोर्ड को अच्छा करने के लिए, मतलब बोर्ड में अच्छा करना चाहते हैं, नंबर लाना चाहते हैं मैथ्स में, तो प्रिपरेशन के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए सबसे बेस्ट बुक है। और आपको कोई दिक्कत हो रहा है तो आप प्लेलिस्ट चेक कीजिए, आपको हर एक क्वेश्चन मिल जाएगा, हर एक चैप्टर मिल जाएगा, ठीक है। और दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए, क्योंकि आप लोग करते ही नहीं हो यार, क्या करूं मैं। यहाँ देखो example number 1, which of the following is not define. इसमें से कौन सा वैल्यू not define है? यहाँ चार ऑप्शन है आपके पास, कौन सा not define है? कॉस जीरो कितना होता है? 1, cos 0 1, tan 45 1, sin 90 1, ये सब 1 1 के बराबर हो गया। लेकिन सेक 90 जो होता है वो not define होता है, ये जो होता है वो not define होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि सेक 90 को हम लोग क्या लिख सकते हो? 1 बाई कॉस 90। और कॉस 90 कितना होता है? 0, और something by 0 always not define, means option कौन सा हो जाएगा? सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 में फॉर थीटा 0 से बड़ा है या बराबर है बट 90 से छोटा है या फिर बराबर है, the maximum value of 1 by sec theta is 1 by sec, 1 by sec को क्या लिखोगे? Cos theta. Cos theta जो होगा उसका मैक्सिमम वैल्यू 1 होता है और मिनिमम वैल्यू कितना हो जाता है अभी इस क्वाड्रेंट के लिए, मतलब अभी आपको क्वाड्रेंट रूल नहीं पढ़ना है, तो 0 और 90 के बीच में मिनिमम 0 और मैक्सिमम 1, लेकिन हाई क्लास में जाएगा 11th में तो माइनस वन से 1 हो जाएगा, ठीक है। तो अभी तो फिलहाल कितना हो जाएगा? 1, ठीक है, टेंथ में 1। फिर if cos theta is equal to 1 by two then cos theta minus sec theta is equal to cos theta minus sec theta का वैल्यू क्या होगा? कॉस की जगह कॉस रहने दो, ठीक है, और सेक को क्या लिख सकते हो? 1 बाई कॉस। एलसीएम ले लोगे तो ये हो जाएगा कॉस इस, एलसीएम ले लोगे तो कोई फायदा होगा नहीं, कॉम्प्लिकेटेड होगा। उससे आसान क्या, कॉस के जगह सीधा सीधा 1 बाई टू, तो 1 बाई टू का स्क्वायर माइनस सेक के जगह क्या लिखोगे, इसका उल्ट, सॉरी स्क्वायर क्यों कर रहे हैं, 1 बाई टू माइनस ये 2 हो जाएगा, इसके नीचे कुछ नहीं तो 1, एलसीएम ले लोगे 2, 1 माइनस टू टू ज़ा फोर, माइनस थ्री बाई टू, बस माइनस थ्री बाई टू, ऑप्शन बी, ठीक है। एलसीएम लेके भी बन सकता था बट कॉम्प्लिकेटेड होगा, ऐसे बनाओ ज़्यादा इजी होगा। नेक्स्ट 4 नंबर में 0 से बड़ा या बराबर ए बी और 90 से छोटा या बराबर ए बी, साइन ए बराबर 1 बाई टू, कॉस बी बराबर 1 बाई टू, दोनों 1 बाई टू के बराबर, तो ए बी कितने के बराबर होगा? साइन ए 1 बाई टू, तो साइन के केस में 1 बाई टू कब होता है? 30 डिग्री, तो साइन ए बराबर साइन 30 हो जाएगा, ये साइन 30 हो जाएगा, तो ए किसके बराबर आ जाएगा? 30 डिग्री। कॉस वाले में अगर देखोगे तो कॉस बी बराबर इधर हो जाएगा कॉस 60 और ये बी किसके बराबर आ जाएगा? 60 डिग्री, ठीक है। तो ए प्लस बी, तो दोनों को ऐड कर लो, ए प्लस बी के लिए दोनों को क्या कर लोगे? ऐड, 30 प्लस 60 90, ठीक है, 90। इजी था, इतना लिखने की जरूरत नहीं था, आराम से बन जाता। 90, ऑप्शन सी।
नेक्स्ट एग्जांपल नंबर 5 में इन फिगर, ऐसा फिगर दिया हुआ है, triangle ABC is a right angle at B, B पे 90 डिग्री है और tan A जो है वो फोर बाई थ्री है। tan A मतलब एंगल यहाँ बना हुआ है तो ये बेस, ये परपेंडिकुलर, P लिख देते हैं परपेंडिकुलर, फोर बाई थ्री मतलब ये 4 है, ये 3 है, ठीक है, और ये 5 दिया हुआ है। If A C equal to 5 then the length B C is, B C C कितना होगा, 4 यार, रेशियो से भी अगर निकालोगे तो 4 ही आ जाएगा, ठीक है, रेशियो से भी निकालोगे अगर एक्स लेके भी बनाए तो भी आपका 4 ही आएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर 6 में if A is an acute angle in a right angle ABC, right angle at B, then the value of sin A plus cos A, sin A plus cos A. अब यहाँ देखो, मान लो सपोज एक राइट एंगल दिया हुआ है और राइट एंगल कहाँ है, बी पे, राइट एंगल एट बी मतलब ये बी है, ये ए है और ये सी है, ये ए है और ये सी है। पक्का इस दोनों का सम किसके बराबर होगा, 90 डिग्री के बराबर, क्योंकि ये बी है 90, तो ए और सी का सम कितने के बराबर हो जाएगा, 90। अगर ये मान लो ऐसे साइन ए कॉस ए दिया हुआ ना, equal to 1, greater than 1, less than 1 या 2, कैसे पता चलेगा, तो यहाँ देखिए साइन ए बराबर एंगल यहाँ बना हुआ है तो ये बेस हो जाएगा और ये परपेंडिकुलर और ये हाइपोटेनस तो फिक्स होगा। तो साइन ए बराबर क्या लिख सकते हो, perpendicular by hypotenuse means B C divided by A C. फिर कॉस ए के बराबर क्या लिख सकते हो, कॉस बराबर क्या होता है, B by H means A B divided by A C. इस दोनों का सम किसके बराबर हो जाएगा, sine A plus cos A. Sine A के जगह क्या लिखोगे, बी सी बाई ए सी, और इसके जगह क्या लिखोगे, ए बी बाई ए सी। दोनों का एलसीएम ए सी, यहाँ बी सी और यहाँ ए बी, ठीक है। अब हम लोग रूल सीखे थे क्लास सेवेंथ में, जूनियर क्लासेस में, इनइक्वालिटीज जब पढ़ रहे थे, आप लोग भी पढ़े होंगे, ठीक है। Sum of any two side is always equal, always greater than third side, मतलब कोई भी ट्रायंगल अगर फॉर्म कर रहा है तो किसी भी दो साइड को जोड़ोगे हमेशा तीसरे से बड़ा होगा। तो sum of any two side is always greater than third side. तो ये वाला जो वैल्यू होगा A B plus B C वो बड़ा होगा ए सी से, क्योंकि सम है, ए सी सबसे बड़ा होगा साइड से कंपेयर में, लेकिन दो साइड को जोड़ा जाए तो तीसरे से हमेशा बड़ा होगा, तो ये बड़ा हो जाएगा और ये छोटा। समथिंग मतलब बड़ा को अगर छोटे वैल्यू से डिवाइड करोगे तो वो हमेशा 1 से बड़ा आएगा, उसका जो रिजल्ट आएगा वो ग्रेटर देन 1 आ जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, क्योंकि इसका वैल्यू बड़ा होगा किससे, ए सी से, और ए सी से बड़ा है मतलब ग्रेटर देन 1। नेक्स्ट 7 में if cosec theta equal to 2 और cot theta equal to root three A, then the value of A is, cosec theta 2 के बराबर है, तो कॉसेक के केस में 2 कब होता है, 30 डिग्री पे, ठीक है, कितने डिग्री पे, 30 डिग्री पे, तो थीटा किसके बराबर आ जाएगा, 30। कॉसेक 32 होता है, और कॉट थीटा, कॉट के जगह कॉट थीटा के जगह 30 इक्वल टू रूट थ्री है, कॉट 30 कितना हो जाएगा, रूट थ्री, और ये भी रूट थ्री है, रूट थ्री से रूट थ्री खत्म, ए बराबर वन, ए किसके बराबर आ जाएगा one, means option A. Next seven के बाद एट, एग्जाम्पल नंबर एट, इन फिगर ऐसा फिगर दिया हुआ है, tan A minus cot C, tan A minus cot C किसके बराबर होगा। सबसे पहले यहाँ बात तेरह और ये बारह, हाइपोटेनस है परपेंडिकुलर, तो बेस निकाल लोगे आराम से, तेरह का स्क्वायर माइनस बारह का स्क्वायर, ये आपका पाँच आ जाएगा। One sixty nine minus one fif-, one forty four minus करो तो ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का रूट क्या होता है फाइव। अब यहाँ पे tan ए किसके बराबर होगा, जहाँ एंगल बनेगा वहीं उसका बेस, तो मतलब ये आपका बेस हो जाएगा, ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, तो tan ए हो जाएगा फाइव बाई ट्वेल्व। कॉट सी किसके बराबर हो जाएगा, तो एंगल अब इस बार यहाँ बन रहा है, कॉट बराबर क्या होता है B by P, B by P, ये भी फाइव बाई ट्वेल्व, दोनों को माइनस करके लिखना था, तो five by twelve minus five by twelve, five by twelve minus five by twelve zero, तो ऑप्शन ए जीरो हो जाएगा, इजी बहुत। नेक्स्ट ट्वेल्व नंबर में if cos theta equal to two by three then two sec square theta plus two tan square theta minus seven equal to किसके बराबर होगा, एक जीरो तीन या चार। तो कॉस थीटा टू बाई थ्री दिया हुआ है, तो ये सारे वैल्यू तो आराम से निकल जाएंगे। पहले सेक अगर निकालोगे तो सिर्फ इसका रेसिप्रोकल मतलब थ्री बाई टू, बट टैन कैसे निकालोगे, तो टैन के जगह पे फॉर्मूला भी लगा सकते हो, टैन के जगह वन प्लस सेक स्क्वायर, लेकिन उससे अच्छा क्या है कि आप ट्रायंगल बनाओगे और तुरंत निकाल लोगे। कॉस बराबर बी बाई एच, तो तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार, नौ में से चार जाएगा तो पाँच आ जाएगा, और ये रूट फाइव पाइथागोरस थ्योरम से, ठीक है। थ्री का स्क्वायर नाइन, टू का स्क्वायर फोर, नौ में से चार जाएगा तो पाँच और रूट पाँच आ जाएगा। तो यहाँ से आपका tan थीटा जो है वो आ जाएगा root five whole divided by two, root five divided by two. अब वैल्यू बैठा लो, टू के जगह टू, सेक के जगह थ्री बाई टू का स्क्वायर माइनस नहीं प्लस टू टेन के जगह root five divided by two का स्क्वायर माइनस सेवन, टू का टू इसका स्क्वायर करोगे तो नौ बाई चार प्लस दो, ये पाँच बाई चार और माइनस सेवन। इसको इससे काट लोगे दो बार में कट जाएगा, इसको भी काटोगे तो दो ही बार में कट जाएगा। मीन्स ये nine by two plus five by two अब माइनस सेवन, इसके नीचे कुछ नहीं तो वन, तीनों का एलसीएम ले लोगे तो टू हो जाएगा, नौ प्लस पाँच माइनस चौदह, नौ पाँच चौदह, चौदह माइनस चौदह जीरो आ जाएगा ना, नाइन फाइव फोर्टीन, अब चौदह में से चौदह गया तो zero, fourteen minus fourteen zero, zero by something always zero, तो option B. Next ten number में in triangle ABC right angle at C, मतलब एबीसी एक ट्रायंगल है और राइट एंगल कहाँ है, ए सॉरी सी पे, और tan ए वन के बराबर है, तो value of sine A cos A, ठीक है।
चलो राइट एंगल एट सी, तो यहाँ पे सी, यही ए मान लेते हैं और ये बी मान लेते हैं, ये बी मान लेते हैं। अब tan ए क्या दिया हुआ है, वन, tan ए वन मतलब वन बाई वन, तो एंगल यहाँ है तो परपेंडिकुलर बाई बेस, ये दोनों ऐसे ही रहेगा। अब यहाँ से इस दोनों के मदद से ये अगर निकालोगे तो ये रूट टू आ जाएगा। सर कैसे, अगेन पाइथागोरस थ्योरम यूज करो, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, वन प्लस वन टू, तो रूट टू हो जाएगा। अब यहाँ से साइन ए क्या हो जाएगा, तो one by root two, cos A भी क्या हो जाएगा, one by root two. Value बैठा दोगे यहाँ, इसका वैल्यू निकालना था टू साइन ए कॉस ए, तो टू के जगह टू, साइन ए के जगह वन बाई रूट टू और इसके जगह भी वन बाई रूट टू, तो two into one by two, two से टू खत्म, बचेगा क्या वन, ऑप्शन ए। ऐसे अगर नहीं बनाना है, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो से नहीं बनाना तो एंगल से भी बना सकते हो। टेन ए बराबर वन, तो टेन के केस में वन कब होता है, तो टेन फोर्टी फाइव, ठीक है, तो ए किसके बराबर आ जाएगा फोर्टी फाइव, ए किसके बराबर आएगा फोर्टी फाइव, तो ए फोर्टी फाइव हो गया। अगर ये फोर्टी फाइव है तो ए भी पक्का फोर्टी फाइव होगा और ये वैल्यू पुट करोगे सेम ही आंसर आएगा, ठीक है। टेन के बाद eleven, for if for some angle theta cot two theta is equal to one by root three, then the value of sin three theta where three theta is less than और इक्वल टू नाइन्टी डिग्री, ठीक है। Cot two theta is equal to one by root three दिया हुआ है, तो कॉट के केस में वन बाई रूट थ्री कब होता है, कॉट सिक्सटी का वैल्यू, कॉट से कॉट कैंसिल, काटना नहीं कभी, टू थीटा बराबर सिक्सटी, देन थीटा बराबर थर्टी, थीटा किसके बराबर आ जाएगा थर्टी डिग्री। और साइन थ्री थीटा चाहिए तो साइन के जगह साइन, थ्री के जगह थ्री, थीटा के जगह थर्टी, तो साइन नाइन्टी, और साइन नाइन्टी कितने के बराबर होता है वन के बराबर, sine ninety one means option B, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेल्व नंबर फिगर दिया हुआ आपके बुक में, ठीक है, मेरा फिगर थोड़ा अच्छा नहीं है, चलो कोई बात नहीं। इन टेन, इन फिगर भी होगा यहाँ, in figure ten point nine A D equal to fourteen, A से डी देख लो कहाँ दिया हुआ है, ए से डी ये पूरा, एक मिनट, ये पूरा आपका कितना है फोर्टीन सेंटीमीटर, ये पूरा आपका चौदह है। Then the value of tan theta is, tan theta का वैल्यू क्या होगा, अगर ये पूरा चौदह है तो थीटा यहाँ भी है, थीटा यहाँ भी है, ठीक है, टैन थीटा का वैल्यू क्या होगा, ठीक है भैया कोई बात नहीं। अगर ये तेरह है और ये पाँच है तो ये बारह आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा ट्वेल्व, क्योंकि थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, माइनस करोगे वन फोर्टी फोर और ये ट्वेल्व आ जाएगा, तो टैन थीटा बराबर फाइव बाई ट्वेल्व, टैन थीटा बराबर पाँच बटा बारह, ये दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, ठीक है, टैन थीटा बराबर फाइव बाई ट्वेल्व आ जाएगा, मीन्स ऑप्शन है ही नहीं यहाँ तो। तो बुक में देखो यहाँ थीटा है दो बार, होना नहीं चाहिए, अगर दोनों जगह थीटा है यहाँ भी थीटा है और यहाँ भी थीटा है और tan थीटा का वैल्यू उनको चाहिए, तब तो यहाँ से तो परपेंडिकुलर बाई बेस पाँच बाई बारह, लेकिन इसमें ऑप्शन पाँच बाई बारह कहीं नहीं है। लेकिन अगर दूसरे तरीके से बनाया जाए, मतलब ये बुक में ऐसे क्यों देते हैं यार फिगर में कंफ्यूज करने के लिए, ये पूरा कितना है चौदह, यहाँ से यहाँ पाँच, तो ये पाँच, तो यहाँ से यहाँ कितना हो जाएगा नाइन, ये पीला दिखेगा नहीं आपको, ये किसके बराबर हो जाएगा नौ, क्योंकि नौ पाँच चौदह। अब ये नौ और ये ट्वेल्व, तो ये भी ट्वेल्व, यहाँ से यहाँ बारह आ चुका था तो ये भी बारह आएगा। अब tan थीटा बराबर कितना हो जाएगा ट्वेल्व बाई नाइन, काटोगे तीन के टेबल से तो चढ़ते हैं बारह और तीन तिरी के नौ, तो चार बाई तीन। अब ऑप्शन देखिए चार बाई तीन, मतलब ऑप्शन बी, ठीक है। तो यहाँ थीटा नहीं होना चाहिए फिगर में, यहाँ थीटा कैसे है फिर, अगर यहाँ थीटा है ये भी थीटा है तो दिक्कत है यार, ठीक है, बुक में नहीं होना चाहिए। चलिए कोई बात नहीं। थर्टीन क्वेश्चन नंबर तेरह में, if tan theta is equal to four by five then the value of five sin theta minus two cos theta divided by five sin theta plus two cos theta. इसमें क्या करो, cos थीटा से डिवाइड कर लो। पाँच, ऐसा क्वेश्चन पढ़ा चुके हैं हम बहुत बार। Four divided by five sin theta by cos theta plus two cos theta by cos theta, ये पाँच tan थीटा हो जाएगा minus two divided by five tan theta अब प्लस टू, ठीक है, ऐसा हो जाएगा। अब यहाँ से डिवाइड से ही मल्टीप्लाई कर लोगे ना तो फाइव tan थीटा इसके बराबर हो जाएगा फोर के बराबर, मतलब five tan theta equal to four, या फिर आप tan थीटा की जगह फोर बाई फाइव भी लिख लेते, आता वही। अब पाँच tan थीटा किसके बराबर है, चार के बराबर, तो ये चार माइनस दो और नीचे में चार प्लस दो, ऊपर दो नीचे छः, काटोगे वन बाई थ्री, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो वन बाई थ्री ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए, ठीक है, ईजी। अगर मान लो ये दिमाग नहीं लगाना आता कि सर कॉस से कैसे डिवाइड करें, तब आपके पास क्या ऑप्शन होता, tan theta four by five दिया हुआ है तो आप तुरंत राइट एंगल बनाते, यहाँ चार और यहाँ पाँच, चार का स्क्वायर सोलह, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, दोनों को ऐड करते छः पाँच ग्यारह, हम लगा एक चार, रूट फोर्टी वन आ जाता, ठीक है, ये कितना आ जाता root forty one. Sine theta four by root forty one, cos theta five by root forty one, value put करते तो भी सेम ही आंसर आता, ठीक है, तो भी सेम ही आंसर आता। यहाँ देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में फिगर दिया हुआ है ट्रेपेजियम टाइप में, ABC design isosceles trapezium, its perimeter is, perimeter क्या होगा, थोड़ा सा फिगर अगर बड़ा कर दें आपके लिए तो ये लो बड़ा, ठीक है, ये आपका ट्रेपेजियम दिया हुआ है। अब ये टू यूनिट है, इसका हाइट कितना है दो यूनिट, यहाँ फोर्टी फाइव है, tan थीटा के मदद से निकालोगे तो ये भी टू आएगा, ये भी आपका टू आ जाएगा। कैसे सर, tan फोर्टी फाइव इस ट्रायंगल में tan फोर्टी फाइव बराबर परपेंडिकुलर, ये परपेंडिकुलर ए ई और नीचे वाला base D E, tan forty five one, A E दो, डी ई नहीं पता, क्रॉस करोगे तो डी ई भी कितना आ जाएगा दो ही, ठीक है।
ये भी आपका दो हो जाएगा, ये भी दो होगा सेम टू सेम। यहाँ से यहाँ तक कितना दिया हुआ ऊपर वाला पैरेलल साइड तीन, तीन नीचे से भी यहाँ से यहाँ कितना हो जाएगा तीन ही, ठीक है, ऊपर तीन तो नीचे भी तीन, मतलब ये पूरा फिगर अगर देखोगे, ब्लैक से कर दें क्या, शायद दिखेगा अच्छे से। यहाँ से यहाँ कितना आया दो, यहाँ से यहाँ कितना आ जाएगा तीन, और ये कितना है ये भी दो, मतलब ये टोटल लाइन अगर देखिएगा तो वो कितना आ जाएगा, वो कितना आ जाएगा तो दो तीन पाँच, पाँच दो सात, मतलब ये सात हो जाएगा। अब हाइपोटेनस भी चाहिए इनका, ये हाइपोटेनस भी चाहिए इनको, ठीक है, क्योंकि बिना हाइपोटेनस के तो हम लोग निकाल ही नहीं सकते हैं पेरीमीटर। नीचे वाला साइड तो पता चल गया सात, ऊपर तीन, सिर्फ एक हाइपोटेनस निकल जाए तो काम बन जाए। तो ये हम लोग साइन के मदद से निकाल सकते हो, sine forty five is equal to A E divided by A D, ये परपेंडिकुलर और ये हाइपोटेनस, ए ई दो, ए डी नहीं पता, और sine forty five one by root two, cross करोगे तो ये आ जाएगा टू रूट टू, ठीक है, टू रूट टू। अब ये कितना आ गया टू रूट टू, ये भी कितना है, ये भी टू रूट टू, ऊपर वाला तीन यूनिट दिया हुआ है, ऊपर वाला कितना दिया हुआ है थ्री यूनिट दिया हुआ है, और नीचे में कितना आ गया ये दो, ये तीन और ये भी दो, मतलब टोटल कितना सात। ऐड कर लो पेरीमीटर के लिए, तीन से शुरू करो यहाँ से, तो three three plus two root two plus seven plus two root two, sum of all side, किसी भी प्लेन फिगर का पेरीमीटर के लिए सम ऑफ ऑल साइड कर लेते हैं। तो यहाँ से ऐसे जोड़ लिया मैंने यहाँ से यहाँ तक, तो सात तीन दस, two root two root four root two centimetre, या यूनिट दिया तो यूनिट, नॉट सेंटीमीटर, यूनिट दिया तो यूनिट ही लिख लोगे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, दस प्लस चार रूट दो, ईजी था, हार्ड नहीं बोलेंगे। फिर ये देखो, ये भी थोड़ा ठीक है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है बस, और कुछ नहीं बोल सकते। इन फिगर 10.11, मतलब ऐसा फिगर दिया हुआ है, A M is equal to M C, A M जो है एम सी के बराबर, मतलब यहाँ से यहाँ का मेजरमेंट और ये वैल्यू दोनों ही सेम है, टोटल ए है, ये पक्का यहाँ से यहाँ ए बाई टू, तो नीचे वाला भी ए बाई टू आ जाएगा, और एंगल सी जो है वो राइट एंगल है, मतलब नब्बे डिग्री है। Then sine square alpha minus cos square alpha किसके बराबर होगा, sine square alpha minus cos square alpha किसके बराबर होगा, ठीक है निकाल लेते हैं हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है। पहले तो सबसे पहले पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल लेगा, ए बी सी, यहाँ बी, यहाँ सी, यहाँ ए, ये आपका ए दिया हुआ है, ये बी दिया हुआ है, तो ये बी सी निकल जाएगा पाइथागोरस थ्योरम के मदद से। बी सी बराबर बी सी का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस से परपेंडिकुलर माइनस करोगे तो B square minus A square, तो बी सी बराबर हो जाएगा under root B square minus A square, ठीक है। ये बी सी आ गया, ये जो बी सी है नीचे में वो वैल्यू आ गया कितना, ये जो वैल्यू है यहाँ फिगर लिखा हुआ है बुक में, ये आ गया आपका under root B square minus A square, ठीक है, ये नीचे का आ गया। अब ये पता है ये ए बाई टू है, उसके मदद से अब बी एम निकालना पड़ेगा हमको। क्या निकालना पड़ेगा, बी एम निकालना पड़ेगा। तो बी एम का स्क्वायर बराबर हाइपोटेनस निकालना इस बार, इस दोनों को प्लस कर लोगे, ए बाई टू का square plus under root B square minus A square का स्क्वायर, इसका स्क्वायर करोगे तो ए स्क्वायर बाई फोर और रूट के कारण स्क्वायर खत्म, तो ये हो जाएगा B square minus A square. आप एलसीएम ले लीजिए दोनों का तो चार, एलसीएम ले लो तो क्या हो जाएगा चार, ये आपका A square plus B plus four B square minus four A square, ये four B square minus three A square by four, square था इस तरफ आएगा तो अंडर रूट, क्योंकि यहाँ बी एम स्क्वायर है, यहाँ भी बी एम स्क्वायर है, बट ये स्क्वायर को हमने उधर भेजा तो ये रूट में हो जाएगा, और इसको लिखोगे तो ये हो जाएगा रूट ही के अंदर four B square minus three A square whole divided by two. ये आ गया बी एम, ये आ गया बी एम। अब मैं इस फिगर को थोड़ा छोटा करके अपना फिगर बना देते हैं ताकि आपको साइन अल्फा कॉस अल्फा निकालना में कोई दिक्कत ना हो। तो मैंने इसको कर दिया छोटा और मैं अपना बना देता हूँ आपके लिए, ठीक है। बी एम किसके बराबर आया ये वैल्यू, तो ये वैल्यू आया है under root four B square minus three A square, ठीक है, बाई टू, बाई टू। ये नीचे वाला बी सी कितना निकाल के ले आए थे, under root B square minus A square, और ये किसके बराबर है ए बाई टू, और यहाँ अल्फा, यहाँ अल्फा फिगर के आप इस फिगर को छोटा सा करोगे तो ऐसा ही वैल्यू आ जाएंगे, क्योंकि अल्फा है तो हमको परपेंडिकुलर भी चाहिए, बेस भी चाहिए और हाइपोटेनस भी चाहिए, क्योंकि साइन कॉस को निकालना है मुझे, ठीक है। ये कर दूंगा मैं रब और वैल्यू निकालेंगे साइन कॉस का डायरेक्ट। मुझे क्या चाहिए, क्या sine square alpha minus cos square alpha. Sine का वैल्यू क्या होगा, perpendicular by hypotenuse, perpendicular alpha by sorry A by two divided by under root four B square minus three A square by two, और इस पूरा का स्क्वायर माइनस कॉस अल्फा का square, cos by B by H, ये हो जाएगा under root B square minus A square बस divided by under root four B square minus three A square और डिवाइडेड बाई टू का होल स्क्वायर, ठीक है। अब ये टू से ये टू कट जाएगा, स्क्वायर करोगे तो ये होगा ए स्क्वायर, और नीचे वाला स्क्वायर के कारण रूट खत्म, तो ये बचेगा सिर्फ फोर बी स्क्वायर और माइनस थ्री ए स्क्वायर, ठीक है। माइनस इसका करोगे तो ये टू ऊपर चला जाएगा, क्योंकि तीन ही टर्म था, ऊपर में एक दो नीचे में था, तो नीचे वाला पलटेगा, ठीक है, नीचे वाला पलटेगा, तो टू स्क्वायर के कारण पहले तो टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, ऊपर फोर लिखोगे। सर फोर क्यों लिखे, दो लिखते लेकिन दो का स्क्वायर कर लिया तो फोर, और रूट खत्म हो जाएगा, ये ये हो जाएगा four B square minus A square, नीचे वाले का भी रूट खत्म होगा तो four B square minus three a square. LCM ले लीजिए इस दोनों का, ठीक है। तो यहाँ आएगा a square minus four b square minus minus plus four a square, चार प्लस एक पाँच ए स्क्वायर, क्योंकि यहाँ भी प्लस है यहाँ भी प्लस है तो पाँच हो जाएगा, minus four b square divided by four b square minus three a square. Option खोजो भयानक सा कहाँ आया है। अच्छा नहीं, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, लेंदी क्वेश्चन था एक तरीके से एमसीक्यू के लिए। तो five a square minus four b square और four b square minus three a square, four है थ्री है फोर है, तो ऐसा तो है नहीं, तो ऑप्शन नंबर बी। यहाँ देखो ये इजी होगा क्या, ये इजी होगा क्या, ऐसा फिगर, ठीक है, ट्रैपेजियम टाइप में ही वैल्यू निकालना है डीई का। डीई कहाँ है सर, तो डीई भैया यहाँ पे है, ये डी है, यहाँ 45 दिया हुआ है, ये नीचे में 10 यूनिट है, अगर ये 10 है तो ये भी 10 यूनिट होगा, और ये 10 है तो ये भी 10 ही होगा, क्योंकि ये 45 है तो पक्का ये भी 45 ही होगा एंगल्स, ठीक है। 45, 45, 40, 90, 90 प्लस 45 करके 180 से माइनस कर लो, चा-, 45 आ जाएगा। तो ये 10 तो ये भी 10, इस दोनों का स्क्वायर निकाल लेना है। मतलब डीई के लिए क्या करना है, 10 का स्क्वायर प्लस 10 का स्क्वायर, डीई का स्क्वायर बराबर 10 का स्क्वायर प्लस 10 का स्क्वायर, 100 प्लस 100 200, और ये रूट के अंदर डालोगे तो 100 के बदले 10 रूट दो, ठीक है। अब यहाँ पे डीई लिख लीजिएगा, यहाँ डी स्क्वायर, यहाँ भी डी, ठीक है। तो डी बराबर कितना आ जाएगा, ten root two, means option C. नहीं समझ में आया, आना चाहिए लेकिन, ठीक है, क्यों, क्योंकि ये 10 है तो ये भी 10, फिर ट्रिग्नोमेट्री भी लगा लगा के पूरा निकाल लेते, सिंपल भी लगा लिए तो भी निकल गया आराम से, कोई दिक्कत नहीं। ये काफ़ी बेहतरीन, ठीक है, ये बढ़िया। यहाँ देखो, अब pendulum of length root three metre, pendulum का जो लेंथ है वो रूट थ्री मीटर है। पेंडुलम मतलब ये जो उसका स्ट्रिंग है ये वाला, ये रूट थ्री मीटर है, यहाँ से यहाँ भी रूट थ्री होगा, ठीक है। नहीं, एक्सट्रीम पे है कि कहाँ है ये पता करना पड़ेगा। A pendulum of length root three meter is attached to a point 2.3 meter from a ground. Ground से 2.3 मीटर पे, मतलब ये पूरा यहाँ से यहाँ 2.3 मीटर दिया ग्राउंड से। पेंडुलम जो है वो 2.3 मीटर की ऊंचाई पे है जमीन से, और उसका जो लेंथ है वो रूट थ्री मीटर का है। अटैच टू अ पॉइंट हो गया। फिर it swing through an angle of 30 degree on each side of the vertical, ठीक है। वर्टिकल मतलब ऐसे खड़ा और इधर इधर ऐसे ऐसे क्या कर रहा है, स्विंग कर रहा है, इधर भी और इधर भी, इस टाइप से 30 डिग्री पे। मतलब ये एंगल ऐसे फिगर में दिया हुआ भी है कि ये 30 डिग्री तो इधर भी 30 डिग्री हो जाएगा।
फिर उसके बाद the height above the ground at the end of its path is, ये पूछा जा रहा है नीचे से ज़मीन से हाइट कितना होगा उसका स्ट्रिंग का, मतलब ये नीचे वाला बता दीजिए कितना होगा, क्यू एम, बी आर या ए पी, ये तीनों में से कोई एक, तीनों तो एक ही लेंथ के होंगे। अब एक चीज़ देखोगे, इस फिगर को अगर अच्छे से देखोगे, ये वाला ऐसे 90 है और यहाँ से ऐसे दिया हुआ है, यहाँ 30 डिग्री दिया हुआ है, ये रूट थ्री दिया हुआ है और यहाँ 90 दिया हुआ है, फिगर में दिया हुआ है। अगर दिया हुआ है तो क्या हमको ये निकालना आएगा क्या? एकदम निकालना आएगा। हाइपोटेनस है, बेस है और सॉरी हाइपोटेनस है, एंगल है, बेस निकालना है मुझे बी बाई एच। तो कॉस थर्टी बराबर मान लो इसको एक्स मान लेते हैं, इस वाले डिस्टेंस को क्या मान लिए, एक्स मान लिए। कॉस थीटा बराबर B by H, X by root three. Cos thirty का वैल्यू कितना होता है, root three by two equal to X by root three. Cross multiplication करोगे तो root three into root three, three आ जाएगा और ये एक्स, एक्स बराबर आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, क्योंकि तीन को दो से डिवाइड करो वन पॉइंट फाइव। पूरा लेंथ कितना था टू पॉइंट थ्री, तो हमको ये छोटा सा कितना चाहिए, तो टू पॉइंट थ्री से माइनस कर लोगे वन पॉइंट फाइव को, तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट एट मीटर, ठीक है, जीरो पॉइंट एट मीटर, क्योंकि पूरा है टू पॉइंट थ्री और यहाँ से यहाँ कितना आया वन पॉइंट फाइव, माइनस कीजिएगा तो ये लेंथ नीचे वाला जो लेंथ है वो फाइंड आउट हो जाएगा और ऑप्शन हो जाएगा डी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन में easy be easy, if sine A plus two sorry sine A plus two B equal to root three by two और cos A plus four B equal to zero, A और बी दोनों एक्यूट एंगल्स हैं तो वैल्यू ए का क्या होगा, ठीक है। साइन में दिया हुआ ना, तो इधर वाला sine A plus two B, तो साइन के केस में रूट थ्री बाई टू कब होता है, साठ डिग्री का, साइन से साइन खत्म, रूट थ्री बाई टू था इस कारण मैंने साइन सिक्सटी लिखा क्योंकि साइन सिक्सटी का वैल्यू ही रूट थ्री बाई टू होता है। इधर साइन है तो साइन में ही चेक करना है कि रूट थ्री बाई टू कितने का होता है, ये हो जाएगा सिक्सटी। देन ए बराबर ऐसा लिख सकते हैं क्या, सिक्सटी माइनस टू बी लिख सकते हैं ना, ए बराबर sixty minus two B. Cos वाले में अगर देखोगे तो cos A plus four B zero कब होता है, कॉस नाइन्टी पे, कॉस से कॉस खत्म, तो ए प्लस फोर बी जो है वो नाइन्टी आ जाएगा। अब इस ए का वैल्यू उसमें पुट कर दो, ए का वैल्यू क्या कर दो, पुट कर दो वहाँ, तो ए की जगह sixty minus two B plus four B equal to ninety, plus में सिक्सटी है उधर जाएगा तो माइनस में, और इस दोनों को सॉल्व करोगे तो टू बी, टू बी बराबर थर्टी, देन बी बराबर फिफ्टीन, ठीक है। बी किसके बराबर हो जाएगा, पंद्रह के बराबर होगा। बी जैसे ही निकला, ए निकालने के लिए पुट कर दीजिए।
थर्टी डिग्री, सिर्फ वैल्यू पुट करना था, तीस degree, option A. Next nineteen syllabus में नहीं है, कॉम्प्लीमेंट्री से होगा, ठीक है। और ट्वेंटी नंबर यहाँ देखो, sine alpha equal to root three by two और cos beta equal to zero, then the value of tan beta minus alpha. तो अल्फा यहाँ पे रूट थ्री बाई टू कितने का होता है, साठ डिग्री में, तो यहाँ से अल्फा जो है वो साठ डिग्री आ जाएगा। अल्फा किसके बराबर आ जाएगा, सिक्सटी डिग्री, लिख के करोगे तो भी। कॉस बीटा जीरो है तो यहाँ बीटा जो है नाइन्टी डिग्री पे ही कॉस जीरो होता है, कॉस जीरो कब होता है, नाइन्टी डिग्री पे, तो बीटा नाइन्टी आ जाएगा। टैन बीटा माइनस अल्फा चाहिए तो बीटा की जगह नाइन्टी माइनस अल्फा की जगह साठ, माइनस करोगे तो टैन आ जाएगा थर्टी, और टैन थर्टी कितना होता है, one by root three, one by root three means option C, simple. अब ये देखो, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। ट्वेंटी वन में क्या दिया है, if sine theta plus cos theta equal to root two cos theta, और थीटा जो है, यहाँ थीटा होगा, थीटा जो है वो नाइन्टी के बराबर नहीं है, तो टैन थीटा किसके बराबर होगा, सिंपल यार, कितना इजी ना, sine theta root two cos theta, और ये जो वैल्यू आप प्लस में कॉस था इधर जाएगा तो माइनस में कॉस, दोनों में कॉस कॉमन, ये बच जाएगा रूट टू माइनस वन, और यहाँ पे साइन थीटा, फिर साइन थीटा मल्टीप्लाई में कॉस है, इधर आएगा तो डिवाइड में, ये जो कॉस मल्टीप्लाई में नीचे आया तो डिवाइड में, और ये root two minus one, sine by cos tan theta root two minus one, answer देखो root two minus one, option A, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्री बनाओ, मज़ा आता है। यहाँ देखो एक ट्रायंगल है, right angle A B C, B पे नाइन्टी डिग्री है, ठीक है, बी पे नब्बे है, यहाँ ए और यहाँ सी। अब बच्चा बच्चा को पता है कि ए और सी का सम कितना होगा, नब्बे ही होगा, क्योंकि तीनों का सम एक सौ अस्सी होता है, तो बी पे नब्बे है तो ए और सी का भी सम नाइन्टी हो जाएगा, तो साइन नाइन्टी, साइन नाइन्टी किसके बराबर होता है, वन के बराबर, तो ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट ट्वेंटी टू के बाद twenty three, sine theta minus cos theta equal to zero, तो साइन का पावर फोर प्लस कॉस का पावर फोर, और ये इंपॉर्टेंट है, आते रहता है एग्जाम में, ठीक है। यहाँ sine theta equal to cos theta लिख लोगे, कॉस मल्टीप्लाई सीधे डिवाइड में, यहाँ कुछ नहीं बचा तो वन, या तो दोनों तरफ कॉस से भी डिवाइड भी कर सकते हो, sine by cos tan, tan theta बराबर वन, तो टैन के केस में वन कब होता है, तो टैन फोर्टी फाइव, तो थीटा जो है वो फोर्टी फाइव आ जाएगा। थीटा किसके बराबर है, पैंतालीस, पहले कॉस माइनस में था तो प्लस में, फिर मल्टीप्लाई से डिवाइड, उधर कुछ नहीं बचा तो वन, जीरो नहीं, जीरो करोगे ना तो वापस रिवर्स करोगे तो जीरो हो जाएगा, साइन जीरो आ जाएगा, ठीक है, तो वन, फिर टेन के केस में वन का फोर्टी फाइव, वैल्यू पुट कर लो, साइन का पावर फोर फोर्टी फाइव प्लस कॉस का पावर फोर फोर्टी फाइव, साइन फोर्टी फाइव होता है वन बाई रूट टू, उसका पावर चार प्लस कॉस का पावर भी कॉस पैंतालीस का पावर वैल्यू भी उतना ही होता है, वन बाई रूट टू, उसका पावर भी चार। ये करोगे तो one by two into one by two, one by four और वन बाई फोर। सर कैसे, चार बार करो ना, दो बार करेंगे तो कितना आ जाएगा वन बाई टू, क्योंकि root two into root two two होता है। चार बार करेंगे तो one by root two, one by root two, one by root two, one by root two, तो टू टू ज़ा फोर। एलसीएम लोगे टू बाई फोर और ये वन बाई टू। ऑप्शन देखोगे तो बी, ऑप्शन बी, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आपका सिलेबस में नहीं है, ट्वेंटी फाइव भी सिलेबस में नहीं है, बट ट्वेंटी सिक्स तो है। Tan A plus B root three, तो टेन के केस में रूट थ्री कब होता है, सिक्सटी डिग्री, तो मतलब ए प्लस बी बराबर कितना हो जाएगा साठ। A minus B one by root three है तो ये थर्टी डिग्री, ठीक है। टेन का चार्ट देख लीजिएगा, चार्ट बना के रख लो सामने और बार बार देखते रहो, बनाते रहो प्रैक्टिस, वो अपने आप याद हो जाएगा। तो ए प्लस बी जो है वो साठ और ए माइनस बी जो है वो तीस है, तो ए का वैल्यू क्या होगा ये फाइंड आउट करना है। तो क्या आप यहाँ से ऐसे एलिमिनेशन लगा लो ना, ज़्यादा इजी बन जाएगा। सब्स्टिट्यूशन से भी एलिमिनेशन ईजी, बी बी कटेगा क्योंकि प्लस माइनस में है, ए प्लस ए टू ए और ये नाइन्टी, देन ए बराबर फोर्टी फाइव, ए किसके बराबर forty five, means option number B. इसके बाद सत्ताईस सिलेबस में नहीं है, अट्ठाईस ये देख लो, फिगर दिया हुआ है। In figure ten point one five the length of side B C and A B are respectively, मतलब पहले बी सी का लेंथ होगा फिर ए बी का लेंथ होगा। ये आपको हाइपोटेनस दिया हुआ, परपेंडिकुलर भी निकालना है, बेस भी निकालना है। तो एक बार तो पहले बी सी निकालना है ना, तो पहले हम साइन निकालेंगे क्योंकि परपेंडिकुलर निकालना है। साइन थर्टी बराबर B C divided by six, sine thirty one by two B C by six, cross करोगे तो six by two equal to B C, तो बी सी बराबर टू आ जाएगा, सॉरी बाबा रे बाबा तीन आ जाएगा, एक तो तीन लिखा हुआ है क्या पहला में कहीं, हाँ तो ऑप्शन बी हो जाएगा, ये भी चेक करना पड़ेगा लेकिन, ठीक है। फिर उसके बाद कॉस लगाओगे, cos thirty is equal to A B divided by six, और इसका वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू और ये ए बी बाई सिक्स, ये डिवाइड से मल्टीप्लाई तो root three by two into six, इसको इसे काट लोगे तो तीन बार में तीन रूट तीन इक्वल टू ए बी। ये माछी के मुड़ी था नहीं, तीन माछी के मुड़ी लिख दिए हैं, छोड़ो जान दो, अब कौन चेक करे। फिर रूट थ्री एम सी क्यू है यार, चलेगा। ट्वेंटी नाइन ये देख लो, तीन तीन एंगल्स दिए हुए हैं। In an acute angle triangle A B C, if sine A plus B minus C equal to one by two और cos B plus C minus C equal to one by root two, then the measure of angle B, B का वैल्यू क्या होगा। साइन वाला में अगर देखोगे तो ये कितने डिग्री का वैल्यू होता है, थर्टी डिग्री का, मतलब ये पूरा किसके बराबर होगा, थर्टी।
ये पूरा किसके बराबर होगा, 30। आप लिख के बना सकते हो, sine A plus B minus C equal to sine 30, sine से साइन कैंसिल आउट, then ये बराबर 30। कॉस वाला में वन बाई रूट टू कब आता है, 45, और यहाँ सजा के लिखोगे, मतलब लाइक टर्म को लाइक टर्म के साथ, माइनस ए है तो माइनस ए के साथ, बी के साथ बी और सी के साथ सी, ठीक है। ये मैंने क्या किया, अरेंज कर दिया, b plus c minus a ना लेके minus a plus b plus c लिख दिया, अरेंज कर दिया लाइक टर्म को अलजेब्रा की तरह बनाने के लिए। ये ए से ए कटेगा, ये सी से सी कटेगा, b plus b two b और ये दोनों जोड़ोगे तो 75, देन बी बराबर 75 बाई टू, बी बराबर पैंतीस पॉइंट पाँच, थर्टी फाइव पॉइंट, ओ सॉरी नहीं, thirty seven point five, thirty seven point five, thirty seven one by two, option A. Twenty one आ गया, 30। In triangle A B C if angle B बराबर 90 डिग्री, बी सी बराबर 5, ये आपका NCERT का क्वेश्चन नंबर 10 जो है ना 8.1 का, उसी टाइप का क्वेश्चन है कि मतलब एक ट्रायंगल है ए बी सी और बी पे जो है वो 90 डिग्री दिया हुआ है, बी पे कितना दिया हुआ है, 90, ठीक है। ये बी है, ये ए है और ये सी है, इस टाइप से। बी सी किसके बराबर है, 5 के बराबर, बी सी किसके बराबर है, 5 के बराबर, और ए सी माइनस ए बी जो है 1 है। सपोज ए बी आपका एक्स है तो ये किसके बराबर हो जाएगा, ए सी माइनस ए बी 1 के बराबर, तो ए सी minus x is equal to 1, तो ए सी बराबर कितना हो जाएगा, 1 प्लस एक्स, मतलब एक ज़्यादा है एक्स से, ठीक है। अब पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे हम लोग एक्स फाइंड आउट करने के लिए, तो एक्स का स्क्वायर प्लस 5 का square is equal to x plus one plus x का स्क्वायर। नहीं समझे कैसे, परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर किसके बराबर, हाइपोटेनस के स्क्वायर के बराबर। ये तो x square plus twenty five हो जाएगा और ये हो जाएगा 1 plus x square plus two x, क्योंकि ए प्लस बी का होल स्क्वायर करोगे, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, पच्चीस माइनस एक equal to two x, then ये चौबीस बाई दो इक्वल टू एक्स, एक्स बराबर ट्वेल्व, एक्स किसके बराबर आ जाएगा, 12 के बराबर, मतलब ये जो वैल्यू है 12 है और उससे एक ज़्यादा तो ये 13 है, 1 प्लस करोगे तो 13 आ जाएगा। अब मुझे निकालना क्या था, 1 plus sine C divided by 1 plus cos C, angle यहाँ बना हुआ है तो परपेंडिकुलर ये बेस, तो 1 के जगह 1, साइन सी के जगह क्या लिखोगे, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, मतलब बारह बाई तेरह, और 1 के जगह 1, पाँच बाई तेरह, ऊपर वाला का एलसीएम लोगे तेरह, तेरह प्लस बारह, नीचे वाला का भी एलसीएम तेरह प्लस पाँच बाई तेरह, ये कितना हो जाएगा, दो पाँच पच्चीस बाई तेरह, और ये हो जाएगा पंद्रह तीन अट्ठारह बाई तेरह, तेरह से तेरह ख़त्म, बचेगा सिर्फ twenty five by eighteen, twenty five by eighteen कटना तो है नहीं, तो पच्चीस बाई अट्ठारह, ऑप्शन सी, ऑप्शन सी। और इसी के साथ ये खत्म हो गया। बाकी के जो क्वेश्चंस हैं वो सिलेबस में नहीं है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल के कारण, not in current syllabus, not in current syllabus, syllabus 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 सब थर्टी फोर तक और खत्म। थैंक यू सो मच। यहाँ तक लगातार चैप्टर 10 तक एमसीक्यू का एग्जाम्पल जो है वो हमने खत्म कर दिया, और आगे का जो चैप्टर, चैप्टर्स बचे हुए हैं वो भी मैं कंप्लीट कर दूंगा। तो प्लीज़ आप लोग सपोर्ट कीजिए थोड़ा सा, और लाइक करो सेशन को, दोस्तों के बीच में शेयर करो और सब्सक्राइब करो यार, ठीक है। और डेली अपडेट के लिए फॉलो कर सकते हो, और एक चीज़ और कर सकते हो, गर्व से कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो जय हिंद जय भारत, ठीक है। अपने देश के नाम तो एक चीज़ कर सकते हो ना, कमेंट में लिखो जय हिंद जय भारत।